हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखिए, आज हम लोग यहाँ पर परसेंटेज डिस्कस करने वाले हैं। तो परसेंटेज में यहाँ पर बेसिक से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर जो सबसे बेसिक होता है परसेंटेज में वो ये होता है कि हम परसेंटेज से फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये चीज आप लोगों को तो पता ही होगी कि परसेंटेज को हम फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, लेकिन इस पर बेस्ड लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस कैसे बनते हैं और उनका सोल्यूशन किस तरीके से होता है, ये चीज आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। देखिए, यहाँ पर आपको एक चार्ट दिखाई देगा जिसमें सारी की सारी परसेंटेज वैल्यू को फ्रैक्शन वैल्यू में लिखा हुआ दिया गया है। तो आप देख सकते हो 100% जो एक के बराबर है, 50% एक बटे दो, पच्चीस परसेंट एक बटे चार, एक बटे तीन जो है वो तैंतीस से एक बटे तीन प्रतिशत है। इसी तरीके से आपके पास जितनी भी है वैल्यूज इंपॉर्टेंट वो सारी की सारी यहाँ पर दे रखी हैं। तो आप जो है सबसे पहले इस चीज को एक बार रीड कर लीजिए, इस चीज को आप याद कर लीजिए, फिर उसके बाद में हम यहाँ पर क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, तो ये जो आपके पास चार्ट अभी दिख रहा है ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अर्थमेटिक के जितने भी टॉपिक हो सकते हैं, अर्थमेटिक के जितने भी टॉपिक हैं उन सभी में इसका यूज आपको देखने को मिलेगा। और ये चीज अगर आप याद कर लेते हो, याद वर्ड यहां पे हम नहीं कहेंगे, हम इसको कहेंगे आप इसको रट लीजिए, आप इसको रट लीजिए। अगर वैल्यूज दे रखा है साढ़े सैंतीस प्रतिशत तो आपको पता होना चाहिए किसके बराबर है, तीन बटे आठ के बराबर। तो आपको ये सारी चीजें एकदम रटी होनी चाहिए। इधर आपसे पूछा गया उधर आपको इसका आंसर पता होना चाहिए, तभी आप क्वेश्चंस को बहुत जल्दी कर पाओगे और बहुत जल्दी के साथ साथ में आप कैलकुलेशन को भी कम कर सकते हो ताकि गलती होने के चांसेस आपके कम हो जाएं। तो यहां पर हम छह सात क्वेश्चंस करेंगे। अगर किसी को नहीं आता है तो पहले एक दो क्वेश्चन से सीखेगा, फिर उसके बाद जितने भी क्वेश्चन हैं उन क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करिए, क्योंकि यहां पर जितने भी क्वेश्चन हम करने वाले हैं वो सारे के सारे एक ही पैटर्न पर हैं और जिसका मेन पर्पज सिर्फ और सिर्फ यही है कि आपका जो परसेंटेज से फ्रैक्शन कन्वर्ट वाला पार्ट है वो एकदम क्लियर हो जाए। ठीक है, तो इसी चीज को कंटिन्यू करेंगे और स्टार्ट करेंगे अपने पहले क्वेश्चन से। देखिए, पहला क्वेश्चन दे रखा है, यदि किसी संख्या में 20 जोड़ा जाए तो संख्या जो है एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत हो जाती है। तो ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले आपको परसेंटेज वैल्यू पर फोकस करना है। जो आपका परसेंटेज वैल्यू लिखी हुई है सबसे पहले तो हम क्या करेंगे उसको लिख लेंगे। अब इस परसेंटेज वैल्यू को हमको कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन वैल्यू में। इस परसेंटेज वैल्यू को हम फ्रैक्शन वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहला स्टेप आपका यही रहेगा ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। तो आप यहां पर देखोगे एक सौ छाछठ लिखा हुआ है, तो इसको हम 100 प्रतिशत, इसको आप लिख सकते हो 100 प्रतिशत प्लस छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत। इस चीज को हमने इस तरीके से लिखा हुआ है। 100 प्रतिशत जो है वो फ्रैक्शन में एक होता है और छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत जो है वो फ्रैक्शन में आपका कितना होता है, दो बटे तीन हो जाता है। एक बटे तीन, तैंतीस से एक बटे तीन और दो बटे तीन, छाछठ से दो बटे तीन। तो ये जो वैल्यू है वो, वो आपकी परसेंटेज से फ्रैक्शन में आ चुकी है, यानी कि ये जो पूरा है वो पांच बटे तीन के बराबर है। ये एक सौ छाछठ, एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत जो है वो किसके बराबर है, पांच बटे तीन के बराबर है, पांच बटे तीन के बराबर है। इतना हमने, हमने यहां पर पहला स्टेप कंप्लीट कर लिया है। अब उसके बाद में आप देखोगे क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि किसी संख्या में 20 जोड़ा जाता है तो परिणामी संख्या एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत हो जाती है।
तो यहाँ पर इतना कर लेने के बाद में हमारे पास जो डिनोमिनेटर होगा, फ्रैक्शन का जो भी डिनोमिनेटर होगा, उसको हम एज ए नंबर एज्यूम कर लेते हैं, तीन यूनिट। तो हमने, हमारे पास पाँच बटे तीन लिखा हुआ था, तो यहाँ पे फ्रैक्शन पाँच बटे तीन है, उसका डिनोमिनेटर तीन है, यानी कि हर जो है उसका तीन है। तो हम मान लेते हैं कि जो हमारे पास संख्या है वो तीन यूनिट की है। आप एक्स मान के इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, या आप इसको सौ मान के सॉल्व करोगे, तो हम यहाँ पर सारी कैलकुलेशन को कम करके हम यहाँ पे इसको तीन यूनिट मानेंगे। एक्स मानोगे सबसे घटिया तरीका, आप सौ भी मान सकते हो, लेकिन और भी कैलकुलेशन कम करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये इस तरीके का दे रखा है, तो यहाँ पे सौ मानोगे तो कैलकुलेशन आपका बढ़ेगा। तो उसी चीज को कम करने के लिए हम यहाँ पर जो नंबर है उसको सौ ना मानकर यहाँ पर तीन मानेंगे। कितना? तीन यूनिट मानेंगे। अब देखिए तीन यूनिट हो गया हमारे पास नंबर। चाहे तो, चाहते तो हम इसको एक्स मान सकते थे, लेकिन हमने अपनी सुविधा के लिए यहाँ पर तीन माना, जो कि आपको हर एक क्वेश्चन में करना है, उसका डिनोमिनेटर ही एज्यूम करना है एज ए नंबर। यदि किसी संख्या में बीस जोड़ा जाता है, नंबर हमारे पास तीन यूनिट हो चुका है, हम इसमें बीस को ऐड कर देंगे, तो देखिए हमारे पास क्या आता है, उस नंबर का, उस नंबर का एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत। तो आप देखोगे तीन का, तीन का जब आप एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत निकालोगे तो कितना आएगा, पांच आएगा। अगर आप इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कराओगे, तीन गुणा एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत बराबर पांच, यानी तीन का एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत जो है वो पांच के बराबर है। और क्वेश्चन में क्या दे रखा है, किसी संख्या में बीस जोड़ने पर उस संख्या का एक सौ छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत आता है, यानी कि पांच यूनिट आता है। कितना है, पांच यूनिट। तो तीन प्लस बीस बराबर पांच यूनिट। तो देखिए यूनिट यूनिट में घटेगा और जो नंबर होगा वो नंबर के साथ में घटेगा या मल्टीप्लाई होगा या फिर ऐड होगा। तो आप इसको यूनिट वाले को टर्म को अलग कर लीजिए, तीन पांच यूनिट में से तीन यूनिट गया, आपका कितना बचेगा, दो यूनिट। तो दो यूनिट की जो वैल्यू है वो बीस के बराबर है, ठीक है। और आपको एक यूनिट की वैल्यू निकाल लेनी है, कितनी हो जाएगी, दस। आपसे नंबर पूछा गया है, नंबर हमने क्या माना था, तीन माना था, नंबर हमने तीन माना था, यानी कि तीन यूनिट की वैल्यू निकालनी है। एक यूनिट बराबर है दस, तो, तो, तो तीन यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, तीस। तीन यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, तीस। तो ये पूरा प्रोसेस होता है ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। आपका जो है बहुत ही कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए, इस चीज का जो कन्वर्जन है वो आपका बहुत ही फास्ट होना चाहिए। और ये जो पूरा क्वेश्चन है वो अगर सही मायनों में देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ दो ही लाइन का क्वेश्चन था। आपको समझाने के लिए हमने यहाँ पर इतना सारा इसका यूज किया है। तो आप लोगों को यहां से डायरेक्टली यहां पर आना है और फिर उसके बाद में आपको ये इतना पूरा प्रोसेस लिखने की भी आवश्यकता नहीं है। जो स्टार्टिंग में इस चीज को नहीं जानता है उसके लिए हमने ये सारा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन पर। देखिए दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी संख्या का ग्यारह सही एक बटे तीन प्रतिशत जोड़ दिया जाए, यदि किसी संख्या में उसका ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत, सॉरी ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत, तो सबसे पहले आपको लोगों को पता होना चाहिए ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत की जो वैल्यू है वो फ्रैक्शन में एक बटे नौ के बराबर होती है। अब कह रहे हैं कि यदि किसी संख्या में उसका ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत जोड़ दिया जाता है तो संख्या हमने आपको बताया कि डिनोमिनेटर को संख्या मान लेते हैं। नौ में हमको क्या ऐड करना है, इस नौ का ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत यानी कि कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। नौ का ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। नौ में हमको वन यूनिट ऐड करना है और ऐड करने पर हमको कितना मिलता है, नौ सौ, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. तो दस यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस यूनिट की वैल्यू हो जाएगी नौ सौ। और आपसे नंबर पूछा गया है, नंबर हमने क्या माना है, नौ यूनिट। तो दस यूनिट बराबर अगर आपका नौ सौ है तो एक यूनिट बराबर नब्बे हो जाएगा, तो नौ यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, इक्यासी जीरो, यानी नौ यूनिट बराबर आठ सौ दस हो जाएगा। हमारे पास जो संख्या है वो कितनी हो जाएगी, आठ सौ दस। तो जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे हम करने वाले हैं वो सारे के सारे इसी पैटर्न पर होने वाले हैं। अगर आप इस क्वेश्चन को कर लेते हो या आपने इसको अभी-अभी सीखा है तो सारा का सारा जो क्वेश्चन हम यहाँ पर लेकर आए हैं उसको आप जरूर से ट्राई करिएगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपका यहीं पर एकदम क्लियर हो जाएगा और बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है जो भी इस पैटर्न पर बन सकते हैं। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि यदि किसी संख्या का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत जोड़ा जाता है, तो सबसे पहले आपको हमने बताया कि जो प्रतिशत वाला होता है उसी पे फोकस करेंगे और उसको जो है फ्रैक्शन फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेंगे। सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत किसके बराबर होता है, एक बटे छह के बराबर। अब आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कि यदि किसी संख्या में उसका सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत जोड़ा जाता है तो संख्या हमारे पास कितनी हो गई, छह। तो छह यूनिट है हमारे पास, उसमें से छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, छह का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत किसके बराबर है, एक के बराबर है। यानी छह में हम एक जोड़ेंगे तो हमको क्या मिलेगा, क्वेश्चन में देखिए लिखा हुआ है four nine five six, four nine five six मिलेगा। तो छह प्लस एक सात, यानी सात यूनिट की जो वैल्यू है वो सात सौ आठ है। सॉरी, सात यूनिट की वैल्यू उनचास सौ छप्पन है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात से डिवाइड कर देंगे, सात सौ आठ हो गई। आपको जो है बताना है नंबर, नंबर हमने क्या एज्यूम किया है, छह यूनिट, तो छह यूनिट की वैल्यू आपको बतानी है। तो इधर से हमने छह मल्टीप्लाई किया तो इधर भी कर देंगे, सात छह बयालीस और अड़तालीस, फोर्टी टू फोर्टी एट। तो जो हमारे पास नंबर है वो कितना हो जाएगा, बयालीस सौ अड़तालीस। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जाता है, यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए तो परिणामी संख्या एक सौ सैंतीस सही एक बटे तीन, एक बटे दो प्रतिशत हो जाती है। तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर एक सौ सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत, तो आप लोगों को साढ़े सैंतीस प्रतिशत की वैल्यू पता है। साढ़े सैंतीस प्रतिशत की वैल्यू कितनी होती है, तीन बटे आठ। तो सौ प्रतिशत को अलग करेंगे, सौ प्रतिशत के लिए आपका वन हो जाएगा। साढ़े सैंतीस सही, साढ़े सैंतीस प्रतिशत कितना होता है, तीन बटे आठ।
एक बटे आठ होता है साढ़े बारह प्रतिशत तो तीन बटे आठ कितना हो जाएगा? साढ़े सैंतीस प्रतिशत। तो इसको सॉल्व कर लेंगे, ये आपका कितना हो जाएगा? ग्यारह बटे आठ। यानी एक सौ सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत की जो वैल्यू है वो ग्यारह बटे आठ हो जाएगी। और हमारे पास नंबर पूछा गया है, नंबर हमारा डिनोमिनेटर वाला होता है, यानी आठ हमारे पास नंबर हो गया। आठ हमारे पास क्या हो गया? नंबर हो गया। यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए, देखिए हमारे पास नंबर आठ यूनिट हो गया है, अब हमको इसमें 21 जोड़ना है, इसमें हमको क्या जोड़ना है? 21 जोड़ना है। 21 जोड़ने पर हमारे पास जो नंबर है वो आठ का आठ का एक सौ सैंतीस सही एक बटे दो प्रतिशत जो है वो किसके बराबर है? ग्यारह के बराबर है। तो हमारे पास नंबर कितना हो जाता है? ग्यारह यूनिट। यूनिट को यूनिट से सब्सट्रैक्ट करेंगे, डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ऐड करेंगे और जो नंबर है वो आपका अलग रहेगा। ठीक है, तो आपका ये उधर आठ जाएगा तो तीन यूनिट हो जाएगा। तीन यूनिट बराबर आपका कितना हो गया? इक्कीस। आपसे नंबर पूछा गया है, नंबर आपका आठ यूनिट है, तो एक यूनिट बराबर कितना हुआ? सेवन, तो आठ यूनिट बराबर कितना हो जाएगा? छप्पन। ये आपका क्या हो गया? आंसर हो गया। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। कि अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, यदि किसी संख्या में से, यदि किसी संख्या में से उसका छह सही दो बटे तीन प्रतिशत घटाया जाए, यदि किसी संख्या में से उसका छह सही दो बटे तीन प्रतिशत घटाया जाए तो छप्पन सौ सत्तर मिलता है, आपको नंबर बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सारे के सारे क्वेश्चन एक ही पैटर्न पर है, एक ही पैटर्न पर है और वो आपका पैटर्न क्या है, परसेंटेज से फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, उस पर बेस्ड जो भी आपके लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस बनते हैं नंबर्स को लेकर, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर परसेंटेज से क्वेश्चन आएगा किसी भी एग्जाम में तो यहां से क्वेश्चन जरूर ही बनता है। तो आप लोग इस चीज का जो प्रोसेस है वो जरूर समझ लीजिए। अगर आप इस चीज का प्रोसेस समझ लेते हो कि कैसे यहाँ पे नंबर्स को एज्यूम करना है और किस तरीके से यहाँ पे सोल्यूशन का क्या प्रोसेस है, तो आप बहुत सारे परसेंटेज के क्वेश्चंस को जल्दी कर पाओगे। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, यदि किसी संख्या में चौंसठ जोड़ दिया जाए तो वो नंबर एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत हो जाता है। तो सबसे पहले हमने आपको बताया कि जो परसेंटेज दे रखा होता है परसेंटेज को हम लिखेंगे और फिर इसका फ्रैक्शन फॉर्मेट जो है बनाएंगे, फिर उसके बाद में हम दोबारा से क्वेश्चन को पढ़ेंगे। एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत, तो यहां पर आप देखोगे सौ प्लस सत्तावन से एक बटे सात प्रतिशत लिख सकते हो इसको, तो आपका सौ के लिए वन हो जाएगा। अब बारी आती है सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत, सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत ये आपका कितना होता है, तो आपका हो जाए चार बटे सात। ये जो चार बटे सात है वो सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत, यानी एक बटे सात प्रतिशत की जो वैल्यू है वो कितनी होती है, चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत। एक बटे सात कितना होता है, चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत। एक बटे तो आपका कितना हो जाएगा, चार बटे सात, यानी दोनों साइड में हम चार की मल्टीप्लाई कराएंगे, दोनों साइड में हम चार की मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका चार बटे सात कितना हो जाएगा, सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत। ठीक है, जो कि हमने आपको ऑलरेडी चार्ट में दिखाया था कि ये इंपॉर्टेंट है, ये ज्यादा बार पूछे आते हैं, तो अगर आपको नहीं भी पता है तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए और यहां से आप यहां तक पहुंच सकते हो कि सत्तावन से एक बटे सात प्रतिशत किसका होगा। ठीक है, वो तो अलग चीज हो गई। अब आते हैं यहां पर, ये आपका हो गया ग्यारह बटे सात। तो एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है? ग्यारह बटे सात के बराबर है। आते हैं क्वेश्चन पर, देखिए क्या कह रहा है कि यदि किसी संख्या में चौंसठ जोड़ दिया जाए, नंबर हम यहाँ पे क्या मानेंगे? सात। इस सात में हमको चौंसठ ऐड कर देना है। चौंसठ ऐड करेंगे तो सात का एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात प्रतिशत किसके बराबर हो जाएगा? ग्यारह के बराबर होगा। तो सात प्लस चौंसठ बराबर ग्यारह यूनिट। तो चार यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चौंसठ। एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? सोलह। और हमसे सात यूनिट की वैल्यू पूछी गई है तो आपका आंसर हो गया एक सौ बारह। क्योंकि ये जो एक यूनिट है वो किसके बराबर है? सोलह के बराबर है। तो हम इसको सोलह सत्ती एक सौ बारह। तो यहाँ पर देख सकते हो, थोड़ा आपको समझाने के लिए चीजें डिटेल में लिखी जा रही हैं, लेकिन जब आप इस चीज को समझ जाओगे तो आप यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखोगे, बस आपको इस तरीके से ये लाइन लिखनी है और यहाँ पर इसलिए लाइन लिखनी है और ये आपका इतना लिखना है। इसके अलावा यहाँ पर इस सब का कोई भी मतलब नहीं था, अगर आप इसकी जो है अच्छी खासी प्रैक्टिस कर लेते हो तो। इस सब का आपके पास यहाँ पर कुछ भी नहीं था, बस सिर्फ और सिर्फ दो लाइनों में आपका ये इतना क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। अगर आप कुछ भी नहीं लिखते हो तब भी आपको यहाँ पर सिर्फ इतने में ही आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बहुत ज़्यादा आपको जो है दस सेकंड से भी कम का समय लगेगा, आप बहुत स्लो करोगे तब भी आपको दस सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये जो दो से तीन मिनट का क्वेश्चन था जिसकी कैलकुलेशन आप समझ सकते हो कितनी ज़्यादा होने वाली थी, उसको आपने इतनी अच्छे तरीके से और इतने कम समय में कर दिया, वो भी एक्यूरेसी के साथ में। तो कहीं ना कहीं ये जो आपका कॉन्सेप्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक अर्थमेटिक के क्वेश्चंस के लिए, ठीक है, आपको तो पता ही होना चाहिए। आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या में 930 जोड़ा जाता है तो संख्या हमारे पास 444 सही चार बटे नौ प्रतिशत, चार सौ चौवालीस सही चार बटे नौ प्रतिशत। देखिए सबसे पहले इसको हम फ्रैक्शन को जो है, सॉरी परसेंटेज को हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। चार यहाँ पर आपका कॉमन में चला जाएगा तो 111 सही एक बटे नौ प्रतिशत ये आपका अंदर हुआ, ठीक है। तो आप इसको देखोगे ये यहाँ पर वन हो गया, सौ के लिए वन करेंगे, ग्यारह से एक बटे नौ प्रतिशत कितना हो जाएगा, एक बटे नौ, ठीक है। तो यहाँ पर नौ एक दस बटे नौ यानी कि आपका हो जाएगा चालीस बटे नौ। तो ये जो आपका लिखा हुआ है ये किसके बराबर है, चालीस बटे नौ के बराबर है, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि किसी संख्या में 930 जोड़ा जाता है, नंबर हमारे पास क्या है, 9 यूनिट, तो 9 यूनिट में हम कितना जोड़ेंगे, 930 जोड़ेंगे, तो हमको क्या मिलता है, तो हमको मिलता है उस, तो वह संख्या अपने का 444 सही चार बटे नौ प्रतिशत हो जाती है, यानी कि चार नौ का चार सौ चौवालीस सही चार बटे नौ प्रतिशत किसके बराबर है, चालीस के बराबर है। तो 40 यूनिट संख्या हमारे पास हो जाती है। अब इसको घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा, 930 बराबर ये आपका हो जाएगा 31 यूनिट। 31 यूनिट की वैल्यू 930 है, यानी कि हमारे पास ये 30 टाइम्स है। नंबर आपसे अगर पूछा जाएगा तो नंबर भी 9 था, 9 यूनिट था, तो उसको भी हम 30 टाइम्स कर देंगे 270। तो जो हमारे पास संख्या है वो कितनी हो जाएगी, 270।
अभी लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। यदि किसी संख्या में 16 जोड़ा जाता है तो हमारे पास जो नंबर है वो 116 सही दो बटे तीन प्रतिशत हो जाता है। 116 सही दो बटे तीन प्रतिशत। सबसे पहले यहाँ पे 100 अलग करेंगे, 100 के लिए वन आ जाएगा प्लस 16 सही दो बटे तीन प्रतिशत, ये आपका होता है एक बटे छः। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सात बटे छः, सात बटे छः हो गया। तो नंबर हमारे पास हो गया छः यूनिट, यानी यहाँ पे जो डिनोमिनेटर होगा वही हमारा नंबर हो जाता है। तो छः यूनिट में हम सोलह ऐड करेंगे, यानी एक नंबर ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, सात यूनिट। यानी कि एक यूनिट की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है, सोलह के बराबर है। नंबर आपसे पूछा गया है तो आपका यहाँ पर हो जाएगा छियानवे। ऑप्शन की बात की जाए तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। और इसी के साथ में हमने यहाँ पर अपने सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं जो कि एक ही पैटर्न पर बेस्ड थे। उम्मीद करते हैं आप लोग इस चीज़ को अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे और जो भी ये कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे बताया गया है उसका आपने अच्छे तरीके से, मोस्टली सभी लोग इस चीज़ को जानते होंगे। ये एक प्रैक्टिस सेशन था जिसमें आप लोगों को इस तरीके के क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो गई, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में पूछे जाते हैं अगर क्वेश्चन आपका परसेंटेज से आता है तो। तो इसी चीज़ को हम अगले दिन कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए tata bye bye, take care, have a nice day, see you in the next video, thank you so much.